जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी जानते हैं कोरोना महामारी के कारण देश की पूरी अर्थव्यवस्था अस्त व्यस्त हो चुकी है। इसी का नतीजा और कहा जा रहा है, कहीं ना कहीं अनुमान लगाया जा रहा है साल 2020 और 2021 में कहीं ना कहीं जो सरकारी नौकरियां हैं, चाहे वो प्राइवेट से रिलेटेड हो या गवर्नमेंट फर्म से रिलेटेड हो, कहीं ना कहीं उन्हें आगे स्थगित किया जा सकता है। आप सभी जानते हैं Times of India, the Economics Time, the Hindus, Live Mint, Business Standard, बहुत बड़े-बड़े न्यूज़पेपर अपने न्यूज़ में एक आर्टिकल दे रहे हैं कि कहीं ना कहीं Corona Virus महामारी के कारण जो नौकरियां हैं, भले वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, उन पर रोक लगा दी जाएगी और न जल्दी तो Joining होगी, न जल्दी भर्तियाँ निकलेगी। तो दोस्तों इसी के साथ साथ अपन RRB JE as well as ALP के बारे में बात करेंगे। दोस्तों आज का वीडियो एक कन्वर्सेशन वीडियो में आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा, लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट उससे पहले अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं और आर्टिकल्स चेक करते हैं। दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करते हैं अपन ईटी इकोनॉमिक्स टाइम्स। आप देखिए क्या लिखा हुआ है उन्होंने अपने रिसेंट पब्लिकेशन में, 200 applicant for one post, India's job crisis great a grim reminder from railways. दोस्तों आप देख सकते हैं कम से कम ये एनटीपीसी और ग्रुप डी से रिलेटेड के बारे में लिखा हुआ है। आप सभी जानते हैं अभी एनटीपीसी और ग्रुप डी की परीक्षा तिथि भी घोषित नहीं की गई है, बट कोरोना महामारी के कारण और जो जॉब के क्राइसिस है वो कहीं ना कहीं और बढ़ गए हैं। एनटीपीसी ग्रुप डी आप समझ सकते हैं लाखों बच्चों ने फॉर्म भरे हैं और एक पद के लिए कम से कम 200 कैंडिडेट्स आपस में लड़ेंगे, तो आप समझ सकते हैं कितना कंपटीशन और टफ होने वाला है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। आगे लाइव मिनट में क्या लिखा हुआ है, 136 million job at risk in post corona India. दोस्तों 136 मिलियन 13 करोड़ 60 लाख जो जॉब्स है वो कहीं ना कहीं रिस्क पर है, वो भले ही गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड हो या प्राइवेट फर्म से रिलेटेड हो। दोस्तों जैसे ही कोरोना ओवर होगा, मार्केट धीरे धीरे बूस्टअप शुरू होगा और कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि जो जॉब है उसकी एक्यूरेसी भी धीरे धीरे बढ़ेगी, बट स्टार्टिंग में तो जो चार्ट है वो कहीं ना कहीं डिक्लाइन ही होने वाला है। इसीलिए लिखा हुआ है 136 मिलियन जो जॉब्स है वो कहीं ना कहीं रिस्क पर है और कहीं ना कहीं कहा सक-, जा सकता है कि जो रिटायरमेंट के एज पर हो चुके हैं या रिफ्रेशर्स हैं उनको बहुत दिक्कत आने वाली है। और आगे बढ़ते हैं अपन। आगे दोस्तों दो गार्जियन, आप समझ सकते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है, गार्जियन स्टूडेंट्स, इसमें लिखा हुआ है रिक्रूटमेंट is in hold, जो रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है उसे होल्ड पर रखा गया है। The student guardian graduating into the COVID nineteen recession. दोस्तों स्पेशली उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो अभी ग्रेजुएट हो रहे हैं, फ्रेश ग्रेजुएट हो रहे हैं और किसी भी जॉब के लिए क्यों ना अप्लाई कर रहे हो, भले प्राइवेट जॉब के लिए या गवर्नमेंट जॉब के लिए, उन्हें जो रिक्रूटमेंट है उनका होल्ड पे हो गया है कोरोना कोविड नाइन्टीन के कारण। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अपन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों बिजनेस स्टैंडर्ड। बिजनेस स्टैंडर्ड में क्या लिखा हुआ है आप देख सकते हैं, ये 6 अप्रैल का ही है।
Corona virus fear, government raises issue of lay off, salary cut with companies. दोस्तों प्राइवेट तो एज वेल वो कुछ सोचते नहीं ना नो ही नोटिफिकेशन निकालते हैं। जो भी प्राइवेट कंपनीज रहती हैं, जो फर्म्स रहते हैं, उनकी सैलरी डिडक्ट हो जाती है। बट गवर्नमेंट ने भी अभी आप समझ सकते हैं जो फ्रीज किया गया है डियरनेस अलाउंस, वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा डिसीजन है। स्पेशली रेलवे जो इतना बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रखता है इंडियन इकोनॉमी में, उन्होंने कहा गया है कि जो फ्रीजिंग कर रहे हैं हम वो कहीं ना कहीं देश के हित के लिए और कहीं ना कहीं अच्छा डिसीजन भी लिया है। बट इसका सीधा सा इम्पैक्ट पड़ता है कि जो न्यू कैंडिडेट्स आएंगे उनकी भी क्या सैलरी कहीं ना कहीं डिडक्ट होकर मिलेगी या उन्हें जो डियरनेस अलाउंस है ट्रेनिंग के बाद वो कहीं फ्रीज होकर मिलेगा। तो दोस्तों एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। देखेंगे आने वाले दिनों में एज सुन एज पॉसिबल अगर कोई अपडेट आएगा तो मैं उसे भी वीडियो बनाकर पब्लिश कर दूंगा। तो दोस्तों इसी के बीच थोड़ी सी एक और अच्छी न्यूज़ पढ़ते हैं अपन। देखिए ये, अ, नव भारत टाइम्स ने लिखा हुआ है, कोरोना के लिए रेलवे में भर्तियां। आप समझ सकते हैं सभी जितने भी रेलवेज डिपार्टमेंट है उन्होंने जो कोविड नाइन्टीन के लिए अपना इनिशिएटिव ला, लिया और अपना पाव आगे बढ़ाया और जितने भी नर्सेस हैं, स्टाफ से, डॉक्टर्स हैं, उनके लिए भर्तियां निकाली गई। और सबसे अच्छा जो इनिशिएटिव लिया वो है कि उन्होंने डायरेक्ट फ़ोन पर इंटरव्यू से होगा सिलेक्शन। फ़ोन पर जो व्हाट्सएप कॉल है, स्काइप कॉन्फ्रेंस है, उनके द्वारा उनका इंटरव्यू लिया और कहीं ना कहीं उनका चयन किया और अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर उनकी चयनित लिस्ट जारी कर दी। तो दोस्तों रेलवे अच्छे इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, बट जो प्रोसेस है, चाहे वो ALP के बारे में हो, JE के बारे में हो, ट्रेनिंग से रिलेटेड हो या Joining letter आने से संबंधित हो, कहीं ना कहीं जो प्रोसेस है वो 110% स्लो होगा, बट आपका काम ज़रूर होगा। बट स्पेशली उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनके अभी तक एग्जाम नहीं हुई हैं या उनका जो रिजल्ट आना बाकी है, वो प्रोसेस कहीं ना कहीं उनके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाएं। देखते हैं अब रेलवे क्या इनिशिएटिव लेता है। तो दोस्तों ये शॉर्ट वीडियो था, मैं आशा करता हूँ ये आज का किसी भी आरआरबी द्वारा कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं था, एक कन्वर्सेशन था। मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और आपके क्या थॉट्स है, क्या व्यूज है इसके ऊपर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो thank you so so much दोस्तों, अपना खुद का ध्यान रखें, लॉकडाउन का भरपूर पालन करें, अपने घर में अपने फैमिली के साथ अच्छा टाइम बिताएं, हो सके तो कुछ सीखें यूट्यूब पर। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you so so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।